हेलो दोस्तों, मैं हूं दिनेश के वोरा, चैनल फाइव हिंदी पे आपका स्वागत है। चीन ने आज, जी हां, चीन ने हिंदुस्तान को कल दो धमकी दे डाली, दो धमकी। और ये कहा कि इंडिया को एक पहली धमकी ये दी कि Huawei टेक्नोलॉजी को इंडिया 5G की जो है इंडिया में बैन नहीं करेगा यूएस के कहने में आके। और दूसरा कश्मीर के मसले पे कि इंडिया ने जो किया ठीक नहीं किया और उसको नहीं करना चाहिए था, ये एक तरह से वायलेशन है और बहुत तल्ख भाषा में, बहुत टफ भाषा का उपयोग किया चाइना ने। इंडिया ने करारा जवाब देते हुए कहा चाइना से कि हमारे इंटरनल मैटर के अंदर वो कोई भी इंटरफेरेंस इंटरफेरेंस ना करे तो ज्यादा अच्छा है। इंडिया इस चीज को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेगा। इंडिया के करारे जवाब से चाइना तिलमिला गया इस टाइम कि क्या जवाब दे। अभी तक जवाब आया नहीं है, लेकिन चाइना की हिम्मत नहीं होनी चाहिए कि वो जवाब दे पाएगा। चाइना वैसे ही यूएस के साथ जो ट्रेड वार हो रही है उसके कारण तंग है और अभी उसका 400 बिलियन डॉलर का ट्रेड प्लस है चाइना के फेवर में है। यानी कि चाइना जितना माल अमेरिका से मंगाता है उससे 400 बिलियन डॉलर से ज़्यादा का माल उसको अपने फेवर के अंदर रह के उसको बेचता है। तो मार्केट जो फेवरेबल है वो चाइना के लिए, माल चाइना को बेचना है, हमें नहीं बेचना है। चाइना को अमेरिका में माल बेचना है, चाइना को इंडिया में भी 100 बिलियन डॉलर का माल बेचना है। इंडिया दुनिया की इस टाइम सेकंड या थर्ड बिगेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर की आप कह सकते हो शक्ति है। अगर चाइना इंडिया के साथ कोई भी टसल लेता है तो उसको बिजनेस के अंदर बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, क्योंकि इंडिया के पास टेक्नोलॉजी खरीदने के लिए, बाकी चीज़ें खरीदने के लिए और बहुत सारी टेरिटरी हैं। इंडिया कोरिया से ले सकता है, जापान से ले सकता है, वियतनाम से ले सकता है, बांग्लादेश से ले सकता है, यूरोप से ले सकता है, अमेरिका से ले सकता है, स्कैंडिनेवियन नेशन से ले सकता है। इंडिया के पास बहुत चॉइसेस हैं, लेकिन चाइना सोचता है कि वो धमका के काम कर सकता है तो नहीं कर पाएगा। अमेरिका ने Huawei को बैन कर दिया है। अमेरिका इंडिया को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहा है कि इंडिया Huawei टेक्नोलॉजी को ना ले, लेकिन हिंदुस्तान अमेरिका के कहने में नहीं आएगा। हिंदुस्तान का अपना स्टैंड है, हम अपने भले की सोचेंगे, हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है। हम अपनी ज़रूरतों के हिसाब से डिसीजन लेंगे, हम अमेरिका के दबाव में डिसीजन नहीं लेंगे। लेकिन चाइना हमको धमकाने की कोशिश ना करे तो ज़रा अच्छा है। कश्मीर मसले के ऊपर जो उन्होंने चाइना का जो स्टेटमेंट आया है कि इंडिया का जो यूनिलेटरल डिसीजन है वो एक्सेप्टेबल नहीं है। अगर आपको एक्सेप्टेबल नहीं तो आप घर बैठिए चाइनीज महाराज, हमें आपकी जरूरत नहीं है। इंडिया ने करारा जवाब देते हुए उसे वापस कहा है कि ये इंडिया का इंटरनल मैटर है और आप इसमें मेडल ना करें तो अच्छा है, आप इसमें इंटरफेयर ना करें तो अच्छा है, आपका कुछ लेना देना नहीं है, क्योंकि हम कभी भी आपके जो चाइनीज के अंदर जो अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं उनके जो स्टेट्स में, हम उसके ऊपर कमेंट नहीं करते हैं। बेहतर होगा आप इंडिया में जो इंडिया के जो इंटरनल मसले हैं उसके ऊपर कमेंट ना करें तो ज़्यादा अच्छा है। चाइना इस बात से सकपका सकपका गया है कि अब क्या करें।
चाइना को एक बात समझनी होगी, अगर इंडिया से वो ज़्यादा टसल लेगा तो उसका नुकसान है। इंडिया भी अब मिलिटरीली बहुत स्ट्रांग है। चाइना अगर स्ट्रांग है तो इंडिया भी बहुत स्ट्रांग है इस time. India is almost third biggest military power. India, China, Russia, ये ये जो हमारे अपना अमेरिका, ये चार बड़ी पावर हैं दुनिया की। तो कोई ये ना समझे, और न्यूक्लियर पावर्स हैं सारी की सारी, और बड़ी न्यूक्लियर पावर है, छोटी न्यूक्लियर पावर नहीं है ये। दूसरी बात, इंडिया के पास स्पेस टेक्नोलॉजी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, हमारे पास भी मिसाइल सिस्टम जो है इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल के बहुत स्ट्रांग हैं। तो चाइना इस बात को ना समझे कि वो इंडिया को डैमेज कर सकता है, धमकाने की कोशिश ना करे। चाइना ने अमेरिका को धमकाने की कोशिश की, नुकसान खाया। इंडिया को धमकाने की कोशिश करेगा, नुकसान खाएगा। चाइना के ऊपर वैसे भी यकीन करना मुश्किल है, क्योंकि चाइना हमेशा मैनिपुलेट करने की कोशिश करता है। अगर आप कल की खबर अगर आपको याद होगी तो अमेरिका ने चाइना के ऊपर मैनिपुलेटर ऑफ द करेंसी का इल्जाम लगा दिया है और कंफर्म कर दिया है कि चाइना ने करेंसी को मैनिपुलेट किया है अपने आप को इंटरनेशनल ट्रेड के अंदर स्थापित करने के लिए, और इसकी वजह से चाइना और तिल मिला गया है। चाइना हिंदुस्तान का, हिंदुस्तान को थ्रेट देने की कोशिश ना करे, ये हमारा कहना है। शांति से जो काम करना है करे, शांति से व्यापार करना है करे। अगर शांति से व्यापार करेंगे तो बहुत अच्छी बात है, अगर वो शांति से व्यापार नहीं करता है तो और भी अच्छी बात है, कोई फर्क नहीं पड़ता। दुनिया में सब चीज अवेलेबल, हम कहीं से खरीद सकते हैं, हमारे पास पैसे हैं, बहुत पैसे हैं, हमें चाइना की जरूरत नहीं है। चैनल फाइव हिंदी इस मामले में भारत सरकार की पॉलिसी के साथ है कि चाइना को अगर रिटेलिएट भी करना पड़े तो किया जाना चाहिए। चाइना की धमकी में बिल्कुल नहीं आना है, चाहे वो Huawei के ऊपर बिजनेस के ऊपर हो, चाहे ट्रेड मैटर्स पे हो या कश्मीर डिस्प्यूट पे हो। China has got nothing to do to interfere in the internal matters of India. शुक्रिया आपका चैनल फाइव हिंदी बने रहने के लिए, और साथ में जी हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।